जैसे ही आपने किताब को ओपन किया और पहला पन्ना पलटा, अचानक से उसमें से एक हाथ बाहर निकल कर आया। आप चौंक जाते हो, आप सोचते हो कि अरे यार ये क्या है, किताब में से हाथ कैसे निकल आया। फिर थोड़ी हिम्मत जुटाकर आप क्या करते हो, दूसरा पन्ना पलटते हो। इस बार किताब से एक कान बाहर निकलता है। अब तो आप और भी डर जाते हो, सोचते हो कि अरे यार ये कैसी किताब है यार जिसमें से शरीर के अलग अलग हिस्से निकल रहे हैं। Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम 2024 के सभी नोबेल पुरस्कार विजेताओं को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। हर साल हम एक वीडियो डिस्कस करते हैं नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड, जिसमें हम ट्रिक के माध्यम से सभी विजेताओं का नाम याद करते हैं। 2017 से मैं आपके लिए हर बार ये वीडियो जो है वो लेकर आता हूँ और इस साल भी हम 2024 के सभी विजेताओं का नाम जो है वो ट्रिक से याद करेंगे। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो बहुत ही मज़ेदार है। आपको करना क्या है, सिर्फ एक बार ये वीडियो पूरा देखना है, वो भी अच्छे से रिलैक्स होकर, क्योंकि यहाँ पर हम मस्ती करने वाले हैं, एंजॉय करने वाले हैं पूरे वीडियो के अंदर, और सारी इन्फॉर्मेशन आपके दिमाग में सेट हो जाएगी। एक क्वेश्चन तो Nobel Prize से एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है, वो एक क्वेश्चन हमारा बिल्कुल सही होना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस वीडियो का कंप्लीट PDF डाउनलोड करना चाहते हैं विद ट्रिक के साथ में एंड डिटेल के साथ में, तो आप crazy GK trick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको इसका PDF मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे रखा है। और भी कोर्सेज हैं वहाँ पर CrazyGkTrick एप्लीकेशन पर जो आप अवेल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले हम बात करते हैं नोबेल पुरस्कार की। बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जल्दी से कवर करते हैं। नोबेल पुरस्कारों को स्वीडिश वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में साल 1901 में शुरू किया गया। नोबेल पुरस्कार जो है ये छह क्षेत्रों में, छह फील्ड में दिए जाते हैं। Medicine, physics, chemistry, peace, literature मतलब साहित्य एंड इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में ये पुरस्कार जो है वो दिए जाते हैं। शुरुआत में पांच क्षेत्रों में ये पुरस्कार दिए जाते थे। 1968 में इकोनॉमिक्स को भी शामिल किया गया, बट 1969 में पहली बार इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो ये चीज़ क्लियर रखिएगा। 2024 के इन सभी फील्ड में किन किन व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार दिया है, चलिए उनको हम डिस्कस करते हैं। उनका योगदान भी डिस्कस करेंगे। आपको मैं इतने आसान तरीके से बताऊंगा कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन ईजिली याद हो जाएगी। सबसे पहले हम बात करते हैं फिजिक्स के क्षेत्र में। तो दो व्यक्ति हैं, John J Hopfield and Geoffrey Hinton. इन दो व्यक्तियों को फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। कैसे याद रखें, बहुत ही सिंपल है। देखिए पहले नाम पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर जॉन जे हॉपफील्ड जो लिखा हुआ है इसमें फील्ड वर्ड आपको देखने को मिल रहा होगा, और फील्ड शब्द सुनते हैं हम तो तुरंत हमारे दिमाग में एक ही चीज़ आती है, magnetic field and electronic field. तो कहीं ना कहीं मैग्नेटिक फील्ड, इलेक्ट्रॉनिक फील्ड ये तो फिजिक्स से रिलेट करता है, तो हॉपफील्ड वर्ड जो है ये हमको फिजिक्स की तरफ ले जा रहा है। तो इस तरीके से हम इजीली कनेक्ट कर सकते हैं कि ये फिजिक्स से संबंधित हैं। अब देखिए सेकेंड वर्ड देखो, हिंटन लिखा हुआ है, जेफरी ई हिंटन। हिंटन में एक वर्ड आपको यहाँ पर देखिए छुपा हुआ दिख रहा है, न्यूटन। न्यूटन फोर्स की इकाई होती है, यूनिट होती है, और फोर्स की यूनिट मतलब हम बात कर रहे हैं फिजिक्स की, न्यूटन, न्यूटन के लॉ भी हमने डिस्कस किए थे। तो हमको ये समझ में आ गया कि हिंटन शब्द जो है ये भी फिजिक्स की तरफ हमको ले जा रहा है, इसमें न्यूटन वर्ड छुपा हुआ है। तो इस तरीके से हॉपफील्ड और हिंटन जो है इन दोनों को फिजिक्स के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2024 में। हो गया आपको याद, एग्जाम में देखोगे तुरंत क्लिक होगा आपके लिए। अब बात करते हैं इनके योगदान को लेकर कि इनको क्यों दिया गया। तो John J Hopfield and Geoffrey A Hinton को कंप्यूटर में न्यूरल नेटवर्क मतलब आर्टिफिशियल ब्रेन की खोज और उसके आविष्कार के लिए इस बार 2024 में फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया है। अब इसको थोड़ा सा मैं आपको सिंपल तरीके से समझा देता हूँ। देखो, न्यूरल नेटवर्क एक इस तरीके का आर्टिफिशियल ब्रेन होता है जिसे कंप्यूटर में इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि वह इंसान के दिमाग की तरह काम करे। जिस तरीके से हमारा दिमाग सीखने, समझने और निर्णय लेने का काम करता है, ठीक उसी तरीके से न्यूरल नेटवर्क कंप्यूटर को सीखने और फैसले लेने में मदद करता है। जैसे इसको एग्जाम्पल से समझते हैं कि आप एक रेस्टोरेंट में खाना ऑर्डर करते हैं। अगर आप हर बार एक ही तरीके का खाना ऑर्डर करते हैं तो रेस्टोरेंट वाला यह समझ जाता है कि आप कौन सा खाना पसंद करते हैं। तो ठीक वैसे ही न्यूरल नेटवर्क भी डेटा से वही सीखता है। अगर आप किसी कंप्यूटर को लाखों बिल्लियों की तस्वीर दिखाते हैं तो वह सीख जाता है कि बिल्लियाँ कैसी दिखती है। फिर जब आप उससे एक नई बिल्ली की तस्वीर दिखाकर पूछते हैं कि पहचानो ये क्या है, तो वो बताता है कि ये एक बिल्ली है। तो इस तरीके से डेटा पर वो काम करता है। समझ में आया होगा आपको। तो कंप्यूटर में न्यूरल नेटवर्क मतलब आर्टिफिशियल ब्रेन की खोज और उसके आविष्कार के लिए 2024 भौतिक के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट निकल कर आता है कि सबसे पहला फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? कॉनराड रॉन्टजन को दिया गया था एक्सरे किरणों की खोज के लिए। आगे बढ़ें उससे पहले दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। पिछले कई टाइम से आपने देखा होगा यूट्यूब पर मेरे वीडियो ज़्यादा आपको नहीं मिल रहे होंगे। उसका एकमात्र रीज़न ये था कि मैं पिछले कई समय से जीएस के एक ऐसे कोर्स पे काम कर रहा था जो कि आपको एग्ज़ाम के लिए कंप्लीट सॉल्यूशन प्रोवाइड करे। मैंने आप सभी के लिए दोस्तों 100 घंटे का कंप्लीट जीएस जो है वो प्लान किया है। जीएस सब्जेक्ट इतना वर्सेटाइल है, इतना बड़ा है कि उसमें इतने सारे सब्जेक्ट हैं, geography, history, polity, art and culture, science, science में भी हमको physics, chemistry, bio, computer, economics, इतने सारे सब्जेक्ट हैं कि इन सबको कवर करना एग्ज़ाम से पहले वो बहुत डिफिकल्ट होता है। तो मैंने टू द पॉइंट एक ऐसा कोर्स आपके लिए डिज़ाइन किया है जो जीएस का आपको कंप्लीट सॉल्यूशन देता है। पिछले मेरे को एक डेढ़ साल से मैं इस कोर्स पे काम कर रहा था एंड फाइनली दोस्तों ये अब जाकर कोर्स कंप्लीट हुआ है। बैक एंड पर काफ़ी मेहनत लगी है इस कोर्स को लेकर। इस कोर्स में मैंने आपको बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर कंटेंट जो है वो प्रोवाइड किया है, विथ आपको यहाँ पर एनिमेशन, कॉन्सेप्ट एंड ट्रिक से मैंने आपको पढ़ाया है। इस वीडियो से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं आप कि मैंने कंटेंट आपको किस तरीके से इसमें पढ़ाया हुआ है। बात करें कि ये कोर्स किन किन एग्जाम के हिसाब से बना है, तो जितनी भी वन डे एग्जाम है उन सभी के लिए ये कोर्स जो है बिल्कुल रामबाण है। जीएस का ये कोर्स ले लो और टेंशन फ्री हो जाओ, अच्छे से इसको कंप्लीट कर लो और जीएस के टेंशन भूल जाओ। इस कोर्स में मैंने आपको सिस्टमेटिक टॉपिक वाइज वीडियो दिए हैं, उनके क्लास नोट्स भी प्रोवाइड करें एंड उन टॉपिक से रिलेटेड प्रीवियस ईयर एग्जाम के हिसाब से मैंने टेस्ट भी आपको दिए हैं। तो अगर आप 100 Hour GS by Akshay Sir लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है मैंने। इसके साथ ही आप CrazyGkTrick application download कर लीजिए या फिर रूट एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। इन एप्लीकेशन का डाउनलोड करने का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। 26 अक्टूबर को ये कोर्स लॉन्च होने जा रहा है। प्री लॉन्चिंग टाइम में स्टार्टिंग के 10 दिन में आप सभी के लिए स्पेशल ऑफर है कि आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं मात्र ट्रिपल नाइन रुपीज़ में। नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये कोर्स मिल जाएगा। तो pre launching and Diwali offer का आप अच्छे से फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं तो पर्सनली कहूँगा कि जो भी स्टूडेंट सीरियसली किसी एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो उनको एक बार ये कोर्स ज़रूर लेना चाहिए। आपकी एग्ज़ाम क्रैक होगी, आपकी जॉब लगी। आप सोचिए कि आपकी सैलरी में से कितना परसेंट का पार्ट होगा जो आप इस कोर्स को दे रहे हैं। तो उस हिसाब से बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे आपके लिए कोर्स डिज़ाइन किया है कि सभी बच्चे इस कोर्स को ले सकते हैं। ठीक है, तो एक छोटी सी अपडेट थी आप सभी के लिए। चलिए वापस आते हैं हमारे लेक्चर पर। इसके बाद हम दूसरे नोबेल पुरस्कार की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा साहित्य लिटरेचर की फील्ड में 2024 में किसे दिया गया है। तो दक्षिण कोरियाई उपन्यासकार है हान कांग, इनको नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया गया है हान कांग को। ओके, बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है इसकी। देखिए, मैं आपके दिमाग में एक पिक्चर बनाने जा रहा हूँ, हमेशा इसको याद रखोगे। इमेजिन करो दोस्तों कि आपके हाथ में एक किताब है। बुक जो होती है ये हमको लिटरेचर से कनेक्ट करती है, साहित्य से कनेक्ट करती है, इसीलिए हम इससे रिलेटेड एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो आपके हाथ में एक बुक है, एक किताब है, आप उसको पढ़ रहे हो। जैसे ही आपने किताब को ओपन किया और पहला पन्ना पलटा, अचानक से उसमें से एक हाथ बाहर निकल कर आया। आप चौंक जाते हो, आप सोचते हो कि अरे यार ये क्या है, किताब में से हाथ कैसे निकल आया। फिर थोड़ी हिम्मत जुटाकर आप क्या करते हो, दूसरा पन्ना पलटते हो। इस बार किताब से एक कान बाहर निकलता है। अब तो आप और भी डर जाते हो, सोचते हो कि अरे यार ये कैसी किताब है यार जिसमें से शरीर के अलग-अलग हिस्से निकल रहे हैं। तो यहाँ पर आपके दिमाग में एक इमेज जो है वो सेट हो चुकी है, किताब, हाथ और कान को लेकर। जब भी आप किताब के बारे में सोचोगे तो आपको दिमाग में आएगा कि सबसे पहले उसमें से एक हाथ निकला था, तो आपको हाथ लिख लेना है। फिर सेकंड आपने पेज देखा तो उसमें से कान निकला, तो आपको कान लिख लेना है। तो बस यही नाम जो है हाथ और कान, यही हमको उस व्यक्ति के नाम तक ले जाएगा। हाथ बनेगा फ्रेंड्स हॉर्न, कान बनेगा कॉन्ग। तो हॉन कॉन्ग को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया है। बुक हम रीड कर रहे हैं तो बुक जो है वो हमको लिटरेचर साहित्य की तरफ ले जाता है। तो इस तरीके से आपको समझ में आ जाएगा जब भी आप ऑप्शन देखोगे कि लिटरेचर के फील्ड में 2024 में नोबेल पुरस्कार विजेता का नाम क्या है, तो क्या है हॉन कॉन्ग। क्लियर हो गया आपको। अब बात करते हैं कि इन्हें किस उपलब्धि के लिए साहित्य नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो ये प्राइज़ उन्हें उनकी गहरी पोइटिक राइटिंग के लिए दिया गया, जो पुरानी ट्रेजेडीज का सामना करती हैं और ह्यूमन लाइफ की फ्रेजिलिटी को हाईलाइट करती हैं। मतलब पुराने समय की जो ट्रेजेडीज हैं उनका सामना करती है और उनके जरिए मानव जीवन की नाजुकता जो है, फ्रेजिलिटी ऑफ ह्यूमन लाइफ, उसको उजागर करती हैं। हांगकांग की बात करें तो इनकी लिखाई में गहराई होती है, जो पढ़ने वाले जो पाठक होते हैं उनको सोचने पर मजबूर करती है कि कैसे हमारे जीवन में छोटी छोटी चीज़ें बड़ी ट्रेजेडीज़ में बदल जाती हैं। वह न सिर्फ दर्दनाक घटनाओं को दिखाती हैं, बल्कि यह भी बताती हैं कि इनसे गुजरते हुए इंसान का जीवन कितना कमज़ोर और अस्थिर हो सकता है। इनकी कविताओं में मानवीय पीड़ा, उनको समझने और महसूस करने का अद्वितीय तरीका है। तो उनके इसी योगदान के लिए 2024 लिटरेचर के फील्ड में इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया है साहित्य के क्षेत्र में। तो हो गया आपको क्लियर अच्छे से। ध्यान रखिएगा, 1901 में सबसे पहली बार नोबेल साहित्य पुरस्कार जो है लिटरेचर के फील्ड में वो दिया गया था। किसको दिया गया था? सूली प्रुधोम को। अगले नोबेल पुरस्कार की तरफ चलते हैं, बात करते हैं अब मेडिसिन की। तो बहुत ही शानदार सी ट्रिक है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको नाम बता देता हूँ, विक्टर एम्ब्रोज और गैरी रुवकुन को 2024 मेडिसिन के फील्ड में नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया गया है। कैसे याद रखेंगे, चलिए पहले ट्रिक देख लेते हैं। एक डॉक्टर है, इमेजिन करो, ऑब्वियसली बात है वो कि डॉक्टर जो है वो मेडिसिन से ही रिलेट करेगा। तो डॉक्टर के बाल नहीं है, तो ये बहुत ही परेशान रहता है कि यार मेरे बाल नहीं है। तो उसने क्या करा कि मैं काम करता हूँ, विग पहन लेता हूँ। तो उसने विग पहन ली सर पर। अब चूंकि डॉक्टर को ग्रे कलर जो है बहुत ही पसंद है, तो उसने क्या करा, पूरी विग को ग्रे कर लिया और अपने शरीर पर भी ग्रे कलर पूरा पोत लिया। अब वो बढ़िया लोगों का अच्छे से इलाज कर रहा है और खुश भी है। तो बस एक ये पिक्चराइजेशन है जो कि आपके दिमाग में सेट हो गया है। डॉक्टर आपको मेडिसिन की तरफ ले जाएगा, विग उसने पहन रखी है कौन से कलर की, ग्रे कलर की। तो दो वर्ड यहाँ पर निकल कर आए, एक तो उसने विग पहन रखी है तो हमको विग लिख लेना है, और ग्रे कलर है तो हमको ग्रे लिख लेना है। विग से हमारा बन जाएगा विक्टर, ग्रे से हमारा बन जाएगा गैरी। तो विक्टर एम्ब्रोज और गैरी रुवकुन को चिकित्सा के क्षेत्र में 2024 में नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया गया है। कितनी आसानी से याद हो गया। ये पिक्चर आपके दिमाग में सेट हो चुकी है, आप चाहोगे बिना तो भी नहीं भूल सकते। आपको लगेगा कि मुझे तो कुछ याद ही नहीं हुआ है, बट बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है। आप मूवी देखते हो तो क्या पूरी स्टोरी आपको याद रहती है क्या? नहीं, आपके दिमाग में सेट है वो। जब भी आपसे वो मूवी के बारे में बात करेंगे तो स्टोरी आपकी निकल कर आ जाती है। उसी तरीके से हम ये नाम भी स्टोरी से याद कर रहे हैं। अब बात करते हैं कि इन दोनों को किस योगदान के लिए चिकित्सा मेडिसिन के फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2024 में। तो फ्रेंड्स, माइक्रो आरएनए की खोज और जीन रेगुलेशन में कंट्रीब्यूशन के लिए इनको 2024 में मेडिसिन के फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अब देखिए, मैं आपको इसको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाता हूँ। दो चीज़ें हैं, एमआरएनए और माइक्रो आरएनए। पहले इन दोनों को क्लियर कर लीजिए। हम सभी को पता ही है कि हमारे बॉडी के अंदर सेल्स होती है, सेल से मिलकर ही हमारा पूरा शरीर बना है। तो एमआरएनए वो आरएनए है जो कि हमारे सेल में डीएनए से प्रोटीन बनाने का इंस्ट्रक्शन लेकर सेल के राइबोसोम तक जाता है और इन्फॉर्मेशन देता है प्रोटीन बनाने की। माइक्रो आरएनए का काम क्या होता है? ये एक छोटी आरएनए की सीरीज होती है। इसका काम ये होता है इंश्योर करना कि एमआरएनए अनावश्यक प्रोटीन का फॉर्मेशन ना करे। अगर शरीर में प्रोटीन का अनियंत्रित उत्पादन होगा, फॉर्मेशन होगा, तो शरीर के लिए वो बहुत ही हानिकारक होता है। कैंसर जैसी समस्या जो है वो पैदा हो जाती है। तो आपको एमआरएनए और माइक्रो आरएनए का रोल तो समझ में आ गया होगा। अब इनकी खोज क्या है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। एक स्टोरी से मैं आपको कनेक्ट कर रहा हूँ कि ये किस तरीके से काम होता है इनका, और हमारी बॉडी में, हमारे सेल के अंदर किस तरीके से ये मैसेजिंग ट्रांसफ़र होती है, कौन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। थोड़ा सा एक एग्जाम्पल से समझो। देखिए, इमेजिन करो एक फैक्ट्री है, ये फैक्ट्री एक सेल है, ठीक है। इस फैक्ट्री के अंदर मशीन है। मशीन को समझो कि ये राइबोसोम है। राइबोसोम का काम क्या होता है? प्रोटीन फॉर्मेशन का होता है, प्रोटीन बनाने का होता है। हमारी बॉडी के अंदर मसल्स होती है, उसके फॉर्मेशन के लिए प्रोटीन ज़रूरी होता है, टूट फूट की मरम्मत करने के लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। तो प्रोटीन निर्माण करने का काम किसका होता है? राइबोसोम का होता है। अब फैक्ट्री के अंदर मजदूर है, ये मजदूर को समझो कि ये M R N A, messenger R N A इसका पूरा नाम होता है। तो वर्कर समझ में आ गया एम आर एन ए, जो मशीनों मतलब राइबोसोम को यह बताते हैं, ये इंस्ट्रक्शन देते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट मतलब प्रोटीन बनाना है। डीएनए से ये इंस्ट्रक्शन लेकर आते हैं और मशीन तक पहुंचते हैं, मतलब राइबोसोम तक पहुंचते हैं। इसके बाद फैक्ट्री के अंदर एक मैनेजर है। मैनेजर को समझो कि ये माइक्रो आरएनए है, जो ये देखता है कि मशीन कब चालू होनी चाहिए और कब नहीं होना चाहिए। अगर मशीन बेवजह चलती रहेगी तो मैनेजर उसे बंद करवा देता है। इसी तरीके से माइक्रो आरएनए यह तय करता है कि शरीर में कब और कितना प्रोटीन बनना चाहिए। जब ज़रूरत नहीं होती है तो एमआरएनए जो मजदूर हैं उनको ये क्या करता है, रोक देता है। कौन? Micro RNA. तो इस तरीके से हमारे सेल के अंदर एमआरएनए मतलब मैसेंजर आरएनए और माइक्रो आरएनए क्या काम करते हैं, ये हमने एक फैक्ट्री के एग्जाम्पल से अच्छे से क्लियर कर लिया है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन को माइक्रो आरएनए की खोज और जीन रेगुलेशन में कंट्रीब्यूशन के लिए इस बार का नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया गया है। माइक्रो आरएनए जो है शरीर के प्रोटीन फॉर्मेशन को कंट्रोल करता है ताकि शरीर स्वस्थ और संतुलित बना रहे। यहाँ पर एक फैक्ट दिमाग में रखिएगा, पहला मेडिसिन के फील्ड में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? एमिल एडोल्फ को। आगे बढ़ते हैं, अगला नोबेल पुरस्कार डिस्कस करते हैं जो कि है शांति मतलब पीस के क्षेत्र में 2024 में किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो ये पुरस्कार दिया गया है फ्रेंड्स निहोन हिदानक्यो को। निहोन हिदानक्यो क्या है पहले मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। जापान का एक संगठन है जिसे हिरोशिमा और नागासाकी के जो परमाणु हमलों से बचे लोग हैं उनके द्वारा स्थापित किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? एम ये है कि परमाणु हथियार जो है उनका उन्मूलन मतलब अबोलिश होना चाहिए वो, यानी पूरी तरीके से समाप्त होना चाहिए, और उनके विनाशकारी प्रभावों के बारे में दुनिया को जागरूक करना, ये इस संगठन का मेन पर्पस है। इसलिए नियोन हिदानक्यो को 2024 Nobel शांति पुरस्कार से सम्मानित किया है। ठीक है, चलिए अब इसको याद करते हैं। बहुत ही आसान सी ट्रिक है। इमेजिन कीजिए कि एक आदमी है जिसका अचानक से निधन हो जाता है। अब जब उसका निधन हुआ तो वो व्यक्ति पूरी तरीके से शांत हो गया। लोगों ने सोचा, अरे यार, इसने तो जीवन भर लोगों की मदद की, दान किया, फिर भी इतनी जल्दी इसका निधन कैसे हो गया? यही सवाल उठता है। तो लोग आपस में बात करने लगे, तो ये तो अजीब है, इसने तो बहुत दान किया, फिर भी इसका निधन क्यों हो गया? तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देखिए, निहोन हिदानक्यो को आप जब ध्यान से देखोगे वर्ड को, तो निहोन में अगर हम ह की जगह पर ध लगा दें तो क्या बन जाएगा? निधन बन जाएगा। और लोगों ने क्या बात करी कि निधन हो गया इसका, दान किया इसने जीवन भर, फिर भी इसका निधन इतनी जल्दी क्यों हो गया? तो ये सब शब्द जो है ना फ्रेंड्स, जो स्टोरी में आपके दिमाग में चल रहे हैं, ये सारे हमको एक नाम में देखने को मिलेंगे। निहोन हिदानक्यो। निहोन में ह को रिप्लेस करते हैं ध से तो निधन बनता है, दान क्यों, तो निधन हो गया, इसने जीवन भर दान किया, फिर भी इतनी जल्दी इसका निधन क्यों हो गया? तो ये सारे वर्ड आपको रिलेट करेंगे निधन की तरफ। निधन मतलब होना मतलब शांत मतलब पीस की तरफ जाना। तो इस तरीके से हम इजीली कनेक्ट हो जाएंगे। ओके, पहला Nobel शांति पुरस्कार किसे दिया गया था? हेनरी डूरेंट और फेडरिक पेसी को। चलिए अगले फील्ड की तरफ चलते हैं जो कि है इकोनॉमिक्स। 2024 में इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में बात करें तो तीन व्यक्तियों को Nobel पुरस्कार से सम्मानित किया है। इन तीन व्यक्तियों का नाम जो है वो कैसे हम एग्जाम में पकड़ पाएंगे, ऑप्शन में कैसे ढूंढ पाएंगे, वो तरीका मैं आपको पहले बताता हूँ। देखिए, इकोनॉमिक्स की बात हो रही है मतलब पैसे की बात हो रही है, मनी हमको इकोनॉमिक्स की तरफ इशारा करता है। तो फ्रेंड्स, आप मुझे बताइए कि जो पैसा है, मनी है, क्या वो एक जगह पर स्थिर रहती है क्या? नहीं, पैसा जो होता है वो हमेशा क्या करता है, रन करता रहता है। मनी हमेशा रन करती रहती है, यानी इधर से उधर जाती रहती है, एक इंसान से दूसरे इंसान के पास जाती रहती है। तो हमको ये तो क्लियर हो गया कि मनी रन करती है, तो हमको रन लिख लेना है। ठीक है, दूसरी बात, हमने बात करी कि एक इंसान से दूसरे इंसान के पास में मनी जाती है, तो अगर पिता के पास संपत्ति है तो वो किसके पास जाएगी? सन के पास जाएगी। जितनी भी संपत्ति है तो पिता के न रहने पर सारी संपत्ति किसके पास जाती है? सन के पास जाती है। तो ये भी हमको समझ में आ गया, तो हमने लिख लिया सन। ठीक है, जो हमने डिस्कस किया था कि पैसा रन करता है एक इंसान से दूसरे इंसान पर, तो एग्जाम्पल लिखे हमने देख लिया, तो सन हमको दूसरा वर्ड मिल गया। तो आपको करना यह है कि सन और रन ये दोनों वर्ड आपको ढूंढना है ऑप्शन में, जिसमें भी दिखे वही हमारा आंसर हो जाएगा कि इकोनॉमिक्स के फील्ड में 2024 में किसे Nobel पुरस्कार दिया गया है। अब देखिए, तीन व्यक्तियों को दिया गया है, James A Robinson, Daron Acemoglu and Simon Johnson. तो रॉबिन्सन और जॉनसन देखिए दोनों वर्ड में आखिरी में सन दिख रहा है आपको, तो इजीली समझ में आ गया। डेरन में देखिए रन वर्ड हमको छुपा हुआ दिख रहा है, तो डेरन को इकोनॉमिक्स के फील्ड में Nobel पुरस्कार दिया गया है। तो इस तरीके से बड़ी आसानी से आप इसको याद रख सकते हैं। अब बात करते हैं कि इनके क्या योगदान के लिए इन्हें इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में Nobel पुरस्कार दिया गया। तो फ्रेंड्स, जो संस्थाएं होती है, इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वो कैसे बनती है और वो कैसे प्रॉस्पेरिटी मतलब समृद्धि को इफेक्ट करती है, इसकी स्टडी के लिए ही इन तीनों को इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। थोड़ा सा डिटेल में मैं आपको समझाता हूँ इनकी स्टडी को। इन तीनों ने इस बात की स्टडी करी है कि देश की आर्थिक समृद्धि जो है, प्रॉस्पेरिटी, वो किस प्रकार से वहाँ की संस्थाओं मतलब इंस्टीट्यूशन पर निर्भर करती हैं। इन तीनों ने रिसर्च में एक बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण मतलब एग्जाम्पल दिया है। इनकी जो रिसर्च है ये मैक्सिको और अमेरिका के बीच एक क्षेत्र है नोगालेस, उस पर बेस्ड है। अमेरिका और मैक्सिको के बीच ये क्षेत्र जो है आधा आधा बटा हुआ है। नोगालेस एक ही जगह है, लेकिन इसका एक हिस्सा अमेरिका में और दूसरा हिस्सा मैक्सिको में स्थित है। अब ये जो डिवाइडेशन हुआ है ना, इस डिवाइडेशन के कारण दोनों हिस्से में आर्थिक स्थिति, इकोनॉमिक जो कंडीशन है वो, और प्रॉस्पेरिटी जो है समृद्धि, कितने लोग वहाँ के समृद्ध हैं, ये पूरी तरीके से अलग अलग हैं। ये इस रिसर्च में निकल कर आया। अमेरिकन नोगालेस की बात करें तो इसमें मजबूत इंस्टीट्यूशन है, जैसे कि वहाँ पर सख्त कानून व्यवस्था है, लॉ एनफोर्समेंट बहुत अच्छा है, बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं हैं, हेल्थ केयर सिस्टम काफ़ी अच्छा है। अमेरिकन नोगालेस की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। वहाँ पर एजुकेशन अच्छी है, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ है, तो इन संस्थाओं की वजह से वहाँ पर समृद्धि देखी जाती है और लोग जो है बेहतर जीवन जी रहे हैं। वहीं मैक्सिको नोगालेस में बात करें तो कमज़ोर इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर, जिसकी वजह से वहाँ पर करप्शन देखने को मिलता है, इनइक्वालिटी देखने को मिलती है, सीमित स्वास्थ्य और शिक्षा सुविधा के कारण वहाँ पर गरीबी बढ़ी हुई है। तो इन दोनों हिस्सों के बीच ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंतर जो है वो हमको देखने को मिलता है। भले ही वहाँ पर जोग्राफिकल कंडीशन जो है वो समान हो, लेकिन मजबूत और प्रभावी इंस्टीट्यूशन किसी देश की समृद्धि मतलब प्रॉस्पेरिटी को सीधे तौर पर प्रभावित करते हैं। इसी के बारे में इन्होंने रिसर्च करी है, इसीलिए इन्हें तीनों को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2024 में नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया है। समझ में आया आपको? यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट दिमाग में रखना है, रगनार फ्रिश और जॉन टिनबर्गेन को 1969 में पहली बार नोबेल अर्थशास्त्र पुरस्कार जो है वो दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली फील्ड लेते हैं हम, जो कि है हमारी केमिस्ट्री। रसायन के क्षेत्र में 2024 में किन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो तीन व्यक्ति हैं, David Baker, Demis Hassabis and John Jumper. इन तीन व्यक्तियों को केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। चलिए अब मैं आपको ट्रिक बताता हूँ कि कैसे हम इनका नाम याद रख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इमेजिन कीजिए कि एक लड़का है, बेकरी में काम कर रहा है और वो क्या कर रहा है, केक बना रहा है, केक को बेक कर रहा है वो। तो फ्रेंड्स, केक बनाते समय आप सभी को याद ही है कि बेकिंग सोडा उसमें यूज़ करते हैं उसको फुलाने के लिए। तो इसने भी बेकिंग सोडा यूज़ किया। बेकिंग सोडा से हम इजीली देखिए कनेक्ट कर सकते हैं कि बेकिंग सोडा हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, बेकिंग सोडा का फॉर्मूला पढ़ते हैं हम। तो इस तरीके से हम यहाँ पर जो स्टोरी डिस्कस कर रहे हैं ये ऑलरेडी हमको इंडिकेट कर रही है कि हम केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं, राइट। तो ये केक बना रहा था तो इसने बेकिंग सोडा का यूज़ किया।
गलती से इसने क्या करा, केक में बहुत ज़्यादा बेकिंग सोडा डाल दिया। अब आप जानते हो कि बेकिंग सोडा ज़्यादा डाल दिया तो क्या होगा, केक ज़्यादा फूल गया। तो केक इतना फूल गया इसका कि वो क्या करने लगा, जंप करने लगा, इतना बाउंसी हो गया वो, तो वो इधर उधर उछलने लगा। लड़का ये सब देखकर क्या रह गया, हक्का बक्का रह गया और ज़ोर से वो क्या हंस पड़ा, क्योंकि ये सारी सिचुएशन वाकई में एक बहुत ही मज़ेदार सिचुएशन है। तो इस पूरी कहानी से तीन शब्द निकल कर आए। लड़का क्या कर रहा था, केक को बेक कर रहा था, तो हमने बेक लिख लिया। दूसरा, केक इतना फूल गया कि वो जंप करने लगा, तो हमने जंप लिख लिया। एंड तीसरा, उस लड़के की हंसी निकल आई, मतलब वो हंसा, तो हमने हंसा लिख लिया। ठीक है, तो यहाँ पर बेक से बनेगा हमारा बेकर, जंप से बना हमारा जंपर एंड हंसा से बनेगा हमारा हसाबीस। तो इन तीनों व्यक्तियों को ही केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल पुरस्कार जो है 2024 में दिया गया है। तो एक ये सिचुएशन, एक घटना हमने डिस्कस करी, इसका पिक्चराइजेशन हमारे दिमाग में सेट है। जब भी आप इस घटना के बारे में सोचेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हम ऑलरेडी केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं, क्योंकि बेकिंग सोडा आ रहा है इसके अंदर और बेकिंग सोडा का फॉर्मूला हम केमिस्ट्री में डिस्कस करते हैं। पूरी स्टोरी आपके दिमाग में चलेगी। तो इस तरीके से हम इजीली याद रख सकते हैं कि केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है। अब बात करते हैं इनके क्या योगदान के लिए इन्हें केमिस्ट्री की फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो डेविड बेकर को कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिजाइन के लिए और डेमिस हसाबीस और जॉन जम्पर को प्रोटीन स्ट्रक्चर प्रिडिक्शन के लिए केमिस्ट्री के फील्ड में 2024 में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। थोड़ा सा देखिए, इसको हम सिंपल तरीके से समझते हैं। डेविड बेकर ने कंप्यूटर की मदद से यह सीखा कि कैसे हम नई दवाएं या फिर प्रोटीन जो है वो बना सकते हैं। इसको आप ऐसे समझो जैसे आप कंप्यूटर पर एक बिल्डिंग का नक्शा बनाते हैं ताकि पता चले कि बिल्डिंग कैसी दिखेगी। डेविड ने कंप्यूटर का इस्तेमाल करके यह सीखा कि प्रोटीन के छोटे-छोटे हिस्से कैसे जुड़ते हैं और डिज़ाइन किया कि वो शरीर में कैसे काम करेगा। वहीं डेमिस हसाबीस और जॉन जम्पर ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण खोज करी है, जिससे हमें यह समझ में आया कि प्रोटीन का असली आकार कैसा होता है। इसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे एक पहेली को हल करने के बाद उसकी पूरी तस्वीर दिखती है, वैसे ही उन्होंने यह समझा कि प्रोटीन की असली थ्री डी संरचना क्या होती है, थ्री डायमेंशन। इससे हमें यह भी समझ में आया कि शरीर में प्रोटीन कैसे काम करेगा। इनकी खोज से अब वैज्ञानिक बेहतर तरीके से दवाएं जो है वो बना सकते हैं जो बीमारियों को ठीक करने में मदद करेगी। इनके इसी प्रयास के लिए 2024 में इन्हें केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अगर हम पहले केमिस्ट्री के नोबेल पुरस्कार विजेता की बात करें तो वो कौन है? जैकबस हेनरिक्सन। 1909 में इन्हें केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने 2024 के सभी विजेताओं को ट्रिक के माध्यम से याद किया है एंड किस योगदान के लिए उन्हें पुरस्कार दिया गया वो योगदान भी हमने बहुत ही अच्छे तरीके से समझा। आगे देखिए लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उसके बाद में हम एमसीक्यू क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। कुछ क्वेश्चन निकाले मैंने, देखेंगे कितनी आसानी से हम सारे क्वेश्चन बना लेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जैसे कि सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला व्यक्ति कौन है? मलाला यूसुफजई है। 17 वर्ष की आयु में इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था, शांति के क्षेत्र में दिया गया था 2014 में। सबसे अधिक उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला व्यक्ति कौन है? जॉन गुडइनफ है। 97 वर्ष की आयु में इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था रसायन के फील्ड में 2019 में।
जॉन बर्डिन एकमात्र Nobel विजेता हैं जिन्हें 1956 और 1972 में दो बार फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया है। फ्रेडरिक सेंगर एकमात्र नोबेल पुरस्कार विजेता हैं जिन्हें 1958 और 1980 में दो बार केमिस्ट्री रसायन क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सबसे पहले भारतीय कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? रविंद्रनाथ टैगोर 1913 में। दूसरे भारतीय कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सीवी रमन है। 1930 में इन्हें पुरस्कार दिया गया था फिजिक्स के क्षेत्र में। मैडम क्यूरी एकमात्र महिला हैं जिन्हें भौतिक और रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। सबसे अधिक नोबेल प्राप्त करने का रिकॉर्ड जो है वो किसके पास है? रेड क्रॉस के पास में है। तीन बार शांति के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आपको पता होना चाहिए। आगे देखिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और कवर कर लेते हैं कि Nobel Prize जो दिए जाते हैं अलग अलग कैटेगरी में, ये किन संस्था के द्वारा दिए जाते हैं, अवार्ड प्रदान करने वाली संस्था। इनसे भी रिसेंटली एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखने को मिले। तो देखिए friends, Royal Swedish Academy of Science जो है ये तीन क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार जो है वो प्रदान करती है। कौन कौन से? Physics, chemistry and economic science, मतलब अर्थशास्त्र की फील्ड में। वहीं स्वीडिश एकेडमी जो है वो एक मतलब लिटरेचर में ही सिर्फ नोबेल पुरस्कार प्रदान करती है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा, नॉर्वेजियन Nobel कमेटी जो है वो पीस मतलब शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देती है। एंड Nobel असेंबली कैरोलिंस्का संस्था जो है वो मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देती है। तो इन संस्था का भी आप दिमाग में रखिएगा इंपॉर्टेंट डेटा कि कौन सी संस्था किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान करती है। तो यहाँ पर हमारा ये थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है। चलिए कुछ मैंने क्वेश्चंस निकाले हैं, उन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं हम। देखिए कितनी आसानी से हम सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, इनमें से कितने क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है? कितने क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है? छः क्षेत्रों में, छः फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसे चिकित्सा के क्षेत्र में मतलब मेडिसिन के क्षेत्र में माइक्रो आरएनए की खोज और जीन रेगुलेशन में कंट्रीब्यूशन के लिए नोबेल पुरस्कार 2024 दिया गया? मेडिसिन की बात हो रही है। मेडिसिन में हमारी स्टोरी में क्या था? डॉक्टर था। डॉक्टर बहुत ही परेशान रहता था क्योंकि उसके बाल नहीं थे, तो उसने क्या करा, विग पहन ली। और कौन सा कलर की पहनी? ग्रे कलर की। तो विग और ग्रे, विग से बनेगा विक्टर, ग्रे से बनेगा गेरी। तो विक्टर और गेरी वर्ड देख लो कहाँ पर छुपा हुए हैं। तो डी आंसर हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, Victor Ambros and Gary Ruvkun. अगला क्वेश्चन है, शांति का नोबेल पुरस्कार किस संगठन द्वारा दिया जाता है? तो शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नॉर्वेजियन Nobel समिति के द्वारा दिया जाता है। बी आंसर। 2024 में साइमन जॉनसन को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया? देखिए फ्रेंड्स, किस क्षेत्र में दिया गया? सन वर्ड यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। हमने डिस्कस किया था कि जो मनी होती है वो रन करती रहती है, कभी भी रुकती नहीं है, और पिता से मनी जो है वो किसको ट्रांसफ़र होती है? सन को होती है, होती है ना। पिता के जाने के बाद मनी जो है सारी संपत्ति सन के पास जाती है। तो सन इकोनॉमिक्स से रिलेट कर रहा है हमारा, तो इजीली अर्थशास्त्र यहाँ पर ए आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अभी तक कितनी महिलाओं को केमिस्ट्री मतलब रसायन में नोबेल पुरस्कार मिल चुका है? तो कितनी महिलाओं को मिला है? आठ महिलाओं को। देखिए इस तरीके से क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, इसके लिए मैं आपको एक सेपरेट Nobel से रिलेटेड एमसीक्यू कराऊंगा जिसमें 30 प्लस इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, तो वो वाला वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा एमसीक्यू से रिलेटेड, जिसमें इस तरीके के पैटर्न के जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो हम सभी सॉल्व करेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार 2024 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में इनमें से किसे नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया? इकोनॉमिक्स के फील्ड में किसे नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया? तो अभी हमने डिस्कस किया था, मनी जो होती है वो रन करती रहती है और, और पिता से सन को ट्रांसफ़र होती है, तो सन, तो रन और सन वर्ड ढूंढ लो। जॉनसन में सन दिख रहा है, रॉबिन्सन में भी सन दिख रहा है, डेरेन में देखिए रन दिख रहा है, नियोन हिदानकियो जो है इनको इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है, इनको शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, तो देखिए कितनी आसानी से हमने सारे क्वेश्चन बना लिए हैं। और भी क्वेश्चन हैं Nobel से रिलेटेड, एक डेडिकेटेड मैं एमसीक्यू आपके लिए प्लान करूंगा, उस वीडियो में हम सारे एमसीक्यू जो है वो कवर करेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये वीडियो कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अब आपको करना ये है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर आप इस वीडियो का डिटेल PDF लेना चाहते हैं तो आप CrazyGkTrick का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। एंड ध्यान रखना है कि 100 Hour GS जो है मेरा वो 26 अक्टूबर को लॉन्च होने जा रहा है। तो जिन भी स्टूडेंट को एनरोल करना है प्री लॉन्चिंग में एनरोल कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा स्पेशल ऑफर है आप सभी के लिए। मात्र ट्रिपल नाइन में आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें सारे जीएस के सब्जेक्ट मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं। 100 घंटे में आपका मैंने जीएस का कंप्लीट सॉल्यूशन दिया है। इस वीडियो की टेक्निक से आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से मैंने उस कोर्स के अंदर आपको पढ़ाया होगा। तो आज के बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Till then bye bye.